नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. स्वागत है आप सभी का हमारे शो Vyangban में। आज का Vyangban किसी के पक्ष और विपक्ष का नहीं है, लेकिन हो सकता है कि कुछ भाई बंधु को बुरा लग जाए, इसलिए पहले से ही तहे दिल से माफी। बिहार के राजनीति की पिच पर 20 अगस्त की सुबह से शाम तक प्रैक्टिस मैच खूब चला। सुबह राजद ने खेला तो शाम को जदयू ने, लेकिन आज हम बान राजद पर छोड़ेंगे, जदयू के लिए कोई और दिन बुक करेंगे। 20 अगस्त की सुबह जदयू से राजद में गए श्याम रजक और अन्य कई राजद के दलित नेताओं ने दलितों की उपेक्षा और उनके अधिकारों के हनन का आरोप लगाते हुए नितीश कुमार पर कई बाउंसर मारे, यहां तक कि जदयू को दलित विरोधी तक घोषित कर दिया। लेकिन जरा ध्यान दीजिए कि राजद की उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कौन-कौन था। सबसे पहला नाम है उदय नारायण चौधरी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद दलित नेताओं में से एक उदय नारायण चौधरी 2017 तक जदयू में थे। नितीश कुमार पर आरोप लगाने वाले उदय नारायण चौधरी 2016 से पहले नितीश कुमार का गुणगान करने से तनिक पीछे नहीं हटते थे। उस समय नितीश कुमार इनके नजर में दलितों का विकास करने वाले सबसे बड़े नेता थे। पर अब सवाल उठता है कि 2016 के पहले नितीश कुमार इनके लिए इतने जरूरी थे तो 2016 के बाद क्या बदल गया? हुआ यूं कि 2005 में जब नितीश कुमार मुख्यमंत्री बन विधानसभा पहुंचे तो उन्होंने उदय नारायण चौधरी को बिहार विधानसभा का अध्यक्ष बना दिया। उदय नारायण चौधरी जो आज नितीश कुमार को दलित विरोधी बता रहे हैं, वो नितीश कुमार की वजह से 2005 में बिहार के पहले दलित नेता बने जो बिहार विधानसभा का अध्यक्ष बना। 2015 तक वो बिहार विधानसभा के अध्यक्ष रहे, लेकिन महागठबंधन की लहर के बावजूद वे 2015 में पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी से चुनाव हार गए। चुनाव हारने के बाद जदयू ने इन्हें 2016 में पार्टी का उपाध्यक्ष बनाया, लेकिन सच्चाई यह है कि चुनाव हारने के बाद जदयू में इनका कद काफी कमजोर पड़ गया था। इसलिए 2017 में इन्होंने पहले बगावती तेवर दिखाया और जब जदयू को कोई फर्क नहीं पड़ा तो 2018 जदयू से इस्तीफा देकर राजद का दामन थाम लिया। अब दूसरे हैं श्याम रजक। मुझे नहीं लगता कि श्याम रजक के बारे में आपको ज्यादा कुछ बताना पड़ेगा, क्योंकि कुछ दिन पहले जदयू से राजद में जाने के बाद इनके बारे में काफी कुछ खबर पहले ही आपको मिल चुकी है। 1995 में लालू यादव के साथ थे, लेकिन 2009 राजद में अपनी अपमान की बात कहकर लालू यादव का साथ छोड़ा और नीतीश कुमार के साथ हो लिए। पिछले साल 2019 में नीतीश कुमार के कैबिनेट में मंत्री रहे, लेकिन जब पता चला कि इस बार 2020 के चुनाव में जदयू उनका टिकट काट सकती है तो नीतीश कुमार दलित विरोधी हो गए और इनका पुराना लालू प्रेम फिर से जाग गया। श्याम रजक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में दलितों पर अत्याचार का एक आंकड़ा पेश किया है। श्याम रजक ने कहा कि पिछले पंद्रह सालों में दलितों पर अत्याचार का आंकड़ा बढ़ा है। 2005 में दलितों पर अत्याचार का आंकड़ा सात प्रतिशत था और अब सत्रह प्रतिशत हो गया है। अब श्याम रजक जी से हम यह पूछना चाहते हैं कि जब जदयू ने आपको पार्टी से निकाल दिया तब आपको पता चला कि बिहार में दलितों पर अत्याचार बढ़ा है। पिछले साल जब नितीश कुमार ने कैबिनेट मंत्री बनाया था तब उस समय तो नितीश कुमार को धन्यवाद कर रहे थे, उस समय यह आंकड़ा कहाँ था? तब क्यों नहीं कहा कि पहले दलितों पर बढ़े अत्याचार को खत्म कीजिए तब आपके कैबिनेट में मंत्री पद लेंगे। आज पाला बदलते ही दलित प्रेम जागने लगा है। तीसरे हैं रमई राम। इनके पास आठ बार विधायक बनने का अनोखा अनुभव है, लेकिन कौन-कौन सी पार्टी से विधायक बनने का अनुभव है जरा उस पर भी एक नजर डाल लीजिए। पहले जनता पार्टी से, फिर उन्नीस सौ पचासी में लोकदल से, उसके बाद जनता दल से, फिर राजद से, उसके बाद 2010 में जदयू के टिकट से भी विधानसभा पहुंचे, मंत्री भी बने, लेकिन 2015 विधानसभा चुनाव हार गए। हार के बाद करने के लिए कुछ बचा नहीं था तो पहले जदयू से बाहर हुए, शरद यादव के साथ गए, लेकिन जिसके पास खुद का ठिकाना नहीं था वो दूसरों को कहाँ रखेगा, इसलिए बाद में राजद की सदस्यता ले ली। अब आप बताइए कि खुद को दलितों का प्रतिनिधि कहने वाले इन नेताओं के पास अपनी कोई विचारधारा है? गाहे बजाय कभी इस पार्टी में तो कभी उस पार्टी में। इनकी छोड़ दीजिए, बिहार में दलितों के उत्थान की बात करने वाले कोई भी ऐसे नेता का नाम याद है आपको जिसने किसी आम दलित को अपने बराबर तक की जगह दी हो, अपने बराबर बनाने का काम किया हो? जो राजद दलितों को प्रमोशन में आरक्षण देने की बात आज कर रही है, उसी राजद ने उन्नीस सौ संतानवे में सर्वोच्च न्यायालय के उस जजमेंट को सीधे नकार दिया था जिसमें सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि राज्य चाहे तो सरकारी नौकरियों में प्रमोशन के लिए आरक्षण लागू कर सकती है। ये वही राजद है जिसने अपने शासनकाल के दौरान दलित छात्रों के लिए विश्वविद्यालयों में एक भी नए कल्याण छात्रावास नहीं बनाए। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में राजद के ये नेता बैकलॉग सीटों को भरने की बात कर रहे हैं, लेकिन राजद के शासनकाल के समय तीन लाख से ज्यादा बैकलॉग की सीटें खाली पड़ी थी। उस समय राजद ने इसे क्यों नहीं भरा? जवाब देगी कि राजद इस पर? दलितों के उत्थान के नाम पर देश भर में कई राजनीतिक दल बने, उन राजनीतिक दल के नेताओं का तो विकास हो गया, लेकिन दलित आज भी वही के वही है। आप खुद सोचिए, जिस वर्ग की बात करने के लिए नए नए राजनीतिक दल बन जाते हैं वो वर्ग आज भी पिछड़ा क्यों है? दलित कल भी राजनीति का शिकार था, वो आज भी केवल राजनीति का शिकार है।